सब्सक्राइब करें GST PLATFORM YouTube चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें जीएसटी और इनकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, 15 सितंबर से पहले GSTR 3B से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट सजेशंस हैं जो कि आप लोगों को प्रोवाइड करना है, ताकि आगे चल के जब नया 3B आए तो उसके अंदर जो टेबल्स और रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएं। क्या है ये पूरी कहानी, कहाँ देना है सजेशन और क्या देना है सजेशन और क्या चेंज होने वाला है 3B में, इसके लिए जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सीबीआईसी ने नोटिस इशू किया था जिसमें बताया था कि notice calling for the suggestions, views and comments from the stakeholders on comprehensive changes in GSTR 3B। 3B के अंदर कॉम्प्रिहेंसिव चेंजेस जो हैं वो किए जा रहे हैं। अगर आपको इस नोटिस की, इस कंसल्टेशन पेपर की रिक्वायरमेंट है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर, जी हाँ फ्रेंड्स, आप हमारे व्हाट्सएप नंबर जो यहाँ स्क्रीन पे दिए गए हैं इन नंबर्स पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ये कंसल्टेशन पेपर भेज दिया जाएगा जिसके अंदर 3B का नया फॉर्मेट डिस्क्राइब किया गया है। इसके बारे में हम लोगों ने अपनी टैक्स मैगजीन के अंदर भी डिस्कशन किया है। अगर आप लोगों ने अभी तक टैक्स मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो सेम नंबर पे आप टैक्स मैगजीन के लिए भी रिक्वायरमेंट अपनी ले सकते हैं और उसके अंदर आपको जीएसटी और इनकम टैक्स से रिलेटेड अपडेट्स हर महीने प्रोवाइड करी जाती हैं। अब इस कंसल्टेशन पेपर के अंदर है क्या, इसमें अगर आप देखेंगे तो कॉम्प्रिहेंसिव चेंजेस GSTR 3B के अंदर जीएसटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई थी लास्ट 28 और 29 जून को, उसमें बताया गया था the council recommended that the said proposal may be placed in the public domain. तो ये पब्लिक डोमेन पे बोला गया था इस कंसल्टेशन पेपर को डालना है, जो कि अवेलेबल करवा दिया गया है। Accordingly the general public and trade at large are hereby informed that a detailed concept paper on comprehensive changes in 3B is enclosed. तो यहां पर जो है कॉम्प्रिहेंसिव चेंजेस GSTR 3B के अंदर जो किया गया है उसका कॉन्सेप्ट पेपर आप लोगों को शेयर किया गया है और आपसे इनपुट्स मांगा गया है कि और क्या चीजें इसमें करी जा सकती हैं। All members of the trade and stakeholders are requested to kindly furnish their views और सजेशंस लेटेस्ट बाय 15th सितंबर। तो इसकी लास्ट डेट है 15 सितंबर 2022, जिसमें आपको अपने सजेशंस इस ईमेल आईडी पे GST policy wing dash CBIC at the rate gov dot in पे भेजना है, ताकि नया 3B का फॉर्मेट जो है वो फाइनलाइज किया जाए। और इसके अंदर अनेक्सर के रूप में 3B वो भी आपको प्रोवाइड किया गया है। टेबल वाइज चीजें इसमें बताई गई हैं कि कौन से टेबल में क्या चेंज प्रपोज्ड है। जैसे अगर आपको दिखाऊं मैं यहाँ पर जो नया वाला G S T R three B है, इसके अंदर काफी सारी चीजें बदल दी गई हैं। जैसे सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो अगर आपने कोई ऐसी सप्लाई करी है, यानी कि आपकी सप्लाई अगर रिवर्स चार्ज के दायरे में है, अगर आप जीटीए हैं तो अभी तक आप वो फिगर्स नहीं भर पाते। अब यहां पर कॉलम नंबर ई डाल दिया गया है जिसमें outward supplies attracting reverse charge का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको इसमें कुछ और चीजें चेंज करवानी है या कोई और सजेशंस हैं तो आपको पर्टिकुलर ईमेल आईडी पे सजेशंस देने के लिए इनवाइट किया है गवर्नमेंट ने। अगला यहाँ पर जो चेंज है, ई कॉमर्स ऑपरेटर से रिलेटेड डेटा आपको यहाँ प्रोवाइड करने का ऑप्शन दिया गया है। थ्री बी के अंदर अभी तक एडवांसेस जो आप रिसीव करते हैं उसके ऊपर जो लाइबिलिटी पे करते हैं या एडवांस का एडजस्टमेंट होता है उसका ऑप्शन नहीं हुआ करता था। अब उसका ऑप्शन भी आपके लिए G S T R three B में प्रोवाइड कर दिया गया है, जिसका बेनिफिट आप लोग उठा सकते हैं। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट टेबल इंसर्ट किया गया है अमेंडमेंट टेबल। अगर आपको लगता है कि इसमें और कुछ चीजें ऐड होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, तो यहां पर आपको सजेशंस देना बेहद जरूरी है, ताकि आगे चल के जब ये फॉर्मेट फाइनल होकर के पोर्टल पे आए तो आप उस पे फाइलिंग जो है वो कर पाए। तो यहाँ पर अमेंडमेंट टेबल्स के डिटेल्स जो प्रोवाइड किए गए हैं इसको रीड करके अच्छे से समझ करके सजेशंस आप दे सकते हैं। इसके बाद एक नया टेबल ऐड किया गया है जिसमें नेगेटिव वैल्यूज, जी हाँ friends, sales minus sales return, अगर आपका नेगेटिव रिजल्ट आ रहा है तो आज के डेट में थ्री बी में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि आप उसे डिस्क्लोज कर पाए। लेकिन अब यहाँ नेगेटिव वैल्यूज जो हैं उसको डालने का ऑप्शन भी यहाँ पर दे दिया गया है। अगर आपके सेल्स से ज्यादा सेल्स रिटर्न है तो उस नेगेटिव वैल्यूज को अब आप यहाँ पुटअप कर सकेंगे। एलिजिबल और इनएलिजिबल आईटीसी वाला टेबल पूरी तरीके से बदल दिया गया है, जिसमें रिवर्सल, रिक्लेम और जिस तरीके का इनपुट टैक्स क्रेडिट का नेचर है अकॉर्डिंगली आपको टेबल्स जो हैं थ्री बी के अंदर दिखाए जाएं। इसके बाद आईटीसी से रिलेटेड जो अमेंडमेंट है उसका ऑप्शन भी आपको G S T R three B के अंदर मिलने वाला है। तो इन सारी चीजों को अच्छे से समझना जरूरी है और इस पे सजेशंस इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इसके बेसिस पे ही फाइनलाइजेशन जो है वो किया जाएगा। क्योंकि इनपुट टैक्स क्रेडिट से रिलेटेड जो अमेंडमेंट है अगर आप वो देखेंगे तो यहां पर अमेंडमेंट टू आईटीसी अवेलेबल, जो इनपुट टैक्स क्रेडिट आपने अवेल किया उसमें कुछ अमेंडमेंट है तो वो किस पीरियड से है और डिफरेंशियल टैक्स कितना बनता है वो आपको यहां पर डिस्क्लोज करना है। Tax payer will be able to select the sub category of ITC available to be amended from the drop down menu.
यहाँ पर आपको सब टेबल दे दिया जाएगा जिसके अंदर आपको अलग अलग कैटेगरीज ऑफ अमेंडमेंट जो हैं वो दिखाई जाएंगी। अगर आपका आईटीसी रिवर्सल वाले में कोई अमेंडमेंट है तो आप रूल 38, 42, 43, 17, 5 के अंदर जो रिवर्सल है उसमें भी अमेंडमेंट कर पाएंगे। तो काफी सारी चीजें इस GSTR3B के नए फॉर्मेट में बदलने जा रही हैं, जो कि ये जल्द ही आपको देखने को मिलेगा नए रूप के अंदर। काफी इंपॉर्टेंट है, 15 सितंबर से पहले आप इस चीज को कंप्लाई कर लीजिएगा ताकि GSTR3B हमारे रूप से तैयार हो सके। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये एक वीडियो समझ आ गई होगी कि किस तरीके से 3B changes हो रहा है और उसके अंदर आपके सजेशंस जो हैं वो कैसे और कहां पहुंचाने हैं। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहें। Thank you and have a nice day.
Subscribe करें GST PLATFORM YouTube चैनल को और बेल आइकन प्रेस कर लें जीएसटी और इनकम टैक्स की वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।